हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ batata vada और aloo chop भी जिसे हम बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। बारिश का मौसम शुरू हो चुका है तो aloo chop खाने का मौसम आ गया है, तो चलिए हम aloo chop आज खाएंगे एकदम अलग तरीके से, जो कि आपने शायद खाए होंगे या नहीं पता नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप खाए हैं कि नहीं इस तरह के batata vada. आज मैं बनाऊंगी अलग तरीके से और मैं अपने स्टाइल से aloo chop, जो कि आपको कैसा लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो बारिश का मौसम में aloo chop खाने का मज़ा ही अलग है। तो चलिए इसको बनाने के लिए सबसे पहले शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल हम ले लेते हैं, उसमें चार से पाँच चम्मच के करीब बेसन लेते हैं। जब ये बेसन चार से पाँच हम ले लेंगे तो उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले हम ऐड करेंगे। आप मसाले डाल के बनाते हैं या पता नहीं, पर हम इसे मसाले डाल के बनाते हैं। तो इस तरह से हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और ये jira powder हाफ टेबल स्पून और वन बाई फोर्थ के करीब काली मिर्च डालेंगे, हाफ टेबल स्पून स्पून के करीब lal mirch powder डालेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। नमक थोड़ा कम ही हम इसमें डालेंगे और आधा चम्मच के करीब इसमें अजवाइन डालेंगे। अजवाइन बहुत ही इसमें ज़रूरी है क्योंकि तला खाने से थोड़ा हैवी हो जाता है, तो अजवाइन पचने में सुविधा होती है, तो हम मैं इसमें अजवाइन डालती हूँ। तो अजवाइन से आपको पचने में आसानी होगी। तो अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे, ये देखिए कसूरी मेथी, इससे इसमें टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। बैटर में अगर आप कसूरी मेथी डालेंगे तो इससे इसका स्वाद बहुत ही अलग टाइप का आएगा। तो ये घोल हम सबसे पहले तैयार करेंगे और इसमें ये देखिए मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें चावल का आटा या सूजी भी डाल सकते हैं इसमें। तो दो चम्मच के करीब मैं इसमें कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें चावल का आटा दो चम्मच या सूजी भी डाल सकते हैं। और इसे पानी दे के अच्छी तरह से हम एक गोल बैटर तैयार करेंगे। थोड़ी थोड़ी पानी डाल के हम इसे मिक्स करेंगे। इसे न ज़्यादा गाढ़ा बनानी है न ज़्यादा पतली बनानी है, इसे मीडियम बनानी है जिसे कि तो इसे हम साइड में रखते हैं। अब हम आलू तैयार करते हैं batata vada के लिए। आलू के लिए हम यहाँ पे दो चम्मच के करीब या एक चम्मच, छोटी चम्मच है तो दो चम्मच डाल सकते हैं। तो सरसों का ऑयल ले रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। अब जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें दो चम्मच के दो हरी मिर्च डालेंगे। आप चाहे तीखा कम खाते हैं तो एक डाल सकते हैं। तो दो हरी मिर्च बारीक बारीक काट ली हूँ इसे। और ये एक चम्मच के करीब अदरक जो कि मैं कद्दूकस करके क्रश करके डाल रही हूँ। अब ये ये पक जाएगा हल्की सी तो हम इसमें हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी डालेंगे, जिससे कि इसमें कलर बहुत ही अच्छा आएगा हमारे आलू में। तो इस तरह से हम जब हल्दी थोड़ी सी हल्दी ऑयल में इसलिए डालेंगे कि ताकि इसमें कच्चापन ना रहे, तो इसलिए हम ऑयल में डालेंगे। और फ्लेम को एकदम मीडियम लो रखेंगे ताकि हमारा हल्दी में जले ना। और ये मैं पाँच से छः आलू को बॉईल कर ली हूँ सीटी लगा के कुकर में छिलके के साथ, और इसे हाथों से मैश करके डाल रही हूँ क्योंकि मुझे उतने मैश नहीं करनी है, थोड़ी दरदरे इसमें रहने चाहिए, इसलिए हाथों से करके डाल रही हूँ। तो इस तरह सारे आलू का आप इसे मैश करके इस तरह हाथों से डाल सकते हैं या आप मैसर से भी डाल सकते हैं करके। तो इस तरह से अब हम इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह से थोड़ी सी, और ये कुछ मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। इसमें देखिए ये jira powder हाफ टेबल स्पून, काली मिर्च वन बाई फोर्थ के करीब है, lal mirch powder हाफ टेबल स्पून और एक चम्मच के करीब इसमें chat masala दी हूँ, जिस, जिससे इसमें एक चटपटा टेस्ट आएगा, और हाफ टेबल स्पून के करीब इसमें garam masala डाल रही हूँ। और ये स्वाद के अनुसार नमक, नमक इसमें कम ही डालें क्योंकि मैंने बैटर में भी नमक डाला है, तो इसमें नमक थोड़ा कम यूज़ करें। तो इस तरह से हम जब ये थोड़ी सी मिक्स हो जाए तो अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया इसमें बहुत ही अच्छा लगेगा टेस्ट आपको आलू में। तो इस तरह से हम सबको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से और अच्छी तरह से इसे मैश भी कर लेंगे। थोड़ा सा रहेगी दरदरा तो इसका अच्छी से होगी। अब हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे, पंखे में रख दें। अगर जल्दी है आपको तो पंखे में इसे ठंडा कर लें, या नहीं है तो आराम से इसे ठंडा होने दें। तो जब ये ठंडा हो जाए आराम से, तो ये देखिए हमारा ठंडा हो जाएगा। अब हाथों से हम इसे कर सकते हैं। तो अभी छोटे छोटे बॉल्स हम बनाएंगे इसके। इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स आप इसके बना लें। आपको जितने बनाने हैं aloo chop तो सारे बॉल्स एक ही साथ बना लें आप। तो इस तरह से देखिए हाथों से हम मैं छोटे छोटे बॉल्स बना रही हूँ। तो इस तरह से छोटी छोटी बॉल्स बना लें पहले जितने आपको बनाने हैं। तो इस तरह से मैं सारे बॉल्स एक ही इकट्ठे बना लूँगी पहले। तो ये देखिए मैं पाँच छः बनाऊँगी, छः पीस बाकी बाद में बनाऊँगी क्योंकि अभी टाइम ज़्यादा लगेगा, लंबी हो जाएगी वीडियो। तो ये चलिए हमारे बॉल्स बन चुके हैं। अब ये हमारा बॉल्स बन चुके हैं। तो अब हम इसमें फिलिंग डालेंगे चीज़ की। तो मैं यहाँ पे स्लाइस चीज़ ले रही हूँ इस तरह से। अगर आपके पास क्यूब चीज़ है, चीज़ की जो क्यूब आती है वो भी आप डाल सकते हैं। तो मेरे पास अभी क्यूब्स नहीं है तो मैं ये स्लाइस चीज़ की हाफ इसमें होल करूँगी। इस तरह से उंगलियों से छेद बनाएं और इसमें इस तरह से डालें। और इसका फ्लेवर जब तलेंगे तो इतना अच्छा आएगा कि आपको पता नहीं है कितना अच्छा आएगा। तो इस तरह से आप इसमें फील कर दें और इस तरह से आलू को दबाते हुए हम इसे बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से बंद कर दें और घुमाते हुए इसे अच्छी तरह से batata vada का हम शेप डालेंगे। और मैं हमारे बिहार में इसे aloo chop कहते हैं, आपके साइड क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे शेप देते हैं। मैं एक बार और फिल करके आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से हॉल करें, इसे गोल घुमाते हुए देखिए इस तरह हॉल करेंगे हम और चीज़ के स्लाइस को इस तरह से मोड़ के इसमें बंद कर देंगे।
और ऊपर से इसे कवर कर देंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से कवर कर दीजिए इसे और इसे बंद कर दीजिए। और एक batata vada का शेप जिस तरह से हम बनाते हैं, थोड़ा सा इसे हल्का सा दबाते हुए, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से ये हमारा सारा इस तरह से तैयार कर लें। तो इस तरह से हमने सारे को तैयार कर लिए देखिए इकट्ठे। अब हम इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैं यह तेल पहले से गर्म करने के लिए रख रखी हूँ। तो ये चेक, तेल पहले चेक कर लेते हैं कि गर्म है कि नहीं। मैं लोहे की कढ़ाई में हमेशा तो फ्राई करती हूँ। गैस मीडियम फ्लेम में रखें, ज़्यादा हाई ना रखें। अब इसे बैटर में इस तरह से डिप करके हम इसमें डालेंगे। बैटर अगर आपका गाढ़ा हो चुका है थोड़ी देर में तो आप थोड़ी सी पानी मिला सकते हैं उसमें। और मैं बैटर में हल्दी नहीं डाली हूँ, अगर आपको कलर चाहिए तो आप हल्दी डाल सकते हैं, क्योंकि मैं आलू में हल्दी डाली हूँ तो उसका कलर इसमें आएगा, तो इसलिए मैं इसमें बैटर में हल्दी नहीं डाली हूँ। अगर आपको ज़्यादा कलर चाहिए तो आप बैटर में भी हल्दी डाल सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारा batata vada और aloo chop अब रेडी है। अब इसे तलिए। इसी तरह से हम सारे batata vada को तल लेंगे, aloo chop को। ये देखिए हो चुका है, कितना सुनहरा कलर आया है। और इस तरह से हम इसे, ये देखिए बन चुका है हमारे सारे batata vada aloo chop तैयार है। अब देखिए ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है और कितना कलरफुल है। बारिश के मौसम में aloo chop खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। ये देखिए मैं एक आपको दिखाती हूँ कि अंदर का इसका क्या फ्लेवर आ रहा है। देखिए ये इस तरह से खाइए, गर्मा गर्म आप सॉस के साथ खाइए, हरी चटनी के साथ खाइए, जिससे आपको पसंद है, या चाय के साथ भी आप खा सकते हैं। तो जो आपको पसंद है उसके साथ आप खाइए और एंजॉय कीजिए। अगर आप मेरा वीडियो यूट्यूब में देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और फेसबुक में देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें और मैसेज करके ज़रूर बताएं कि मेरी recipe कैसी लग रही है। अगर अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ, दोस्तों के साथ।
Thank you watching my video. तो मिलती हूँ नई recipe के साथ। Bye bye, take care.